हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे इस चैनल पर और मैं हूं dr sunil patidar. दोस्तों, आज हम ऐसी homeopathic medicine के बारे में बात करने वाले हैं जो बहुत ही पावरफुल होने के साथ साथ बहुत कॉमनली यूज़ होती है, लेकिन इसका यूज़ करते वक्त थोड़ा केयरफुल भी रहना पड़ता है। इसका नाम है दोस्तों Arsenic Album और होम्योपैथिक में इसका बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है। अक्सर क्लिनिक और ओपीडीज में इसका यूज़ होता है। तो आज हम इस मेडिसिन को डीपली समझेंगे कि ये कैसे काम करती है, इसका क्या एक्शन होता है और ये किन किन प्रॉब्लम्स में यूज़ होती है। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट किए शुरू करते हैं। दोस्तों, Arsenic Album ये एक homeopathic medicine है जो कि आर्सेनिक ट्राइऑक्साइड से बनती है। सुनने में तो थोड़ा सा ये शब्द डेंजर लगता है, लेकिन दोस्तों होम्योपैथिक में इसका इतना छोटे डाइल्यूशन में यूज़ होता है कि ये बिल्कुल सेफ हो जाती है। Homeopathy का एक प्रिंसिपल है लाइक क्योर्स लाइक, मतलब कि जो चीज़ सिम्टम्स कॉज करती है वही चीज़ उन सिम्टम्स को ठीक भी करती है, बस डाइल्यूशन अलग होता है। तो Arsenic Album का बहुत सारे स्पेसिफिक यूज़ होते हैं जो आपकी डे टू डे लाइफ में आने वाली कई बीमारियों को सॉल्व करने में मदद करते हैं। अब दोस्तों बात करते हैं कि Arsenic Album के एक्शन के बारे में कि ये मेडिसिन कहाँ कहाँ काम करती है। तो ये काम करती है मेनली आपके डाइजेस्टिव सिस्टम, रेस्पिरेटरी सिस्टम और नर्वस सिस्टम पर। अगर आपको बहुत ज़्यादा वीकनेस फील होती है, आपको एंजाइटी रहती है या आपको कोई इन्फेक्शन हो गया है, इन्फ्लेमेशन हो गया है, तो Arsenic Album बहुत इफेक्टिव साबित होती है। इसका काम होता है आपकी इम्यून सिस्टम को बूस्ट करने का और आपकी बॉडी के डिफेंस मैकेनिज्म को स्ट्रांग बनाने का। स्पेशली जब हम बात करते हैं इन्फेक्शंस और फूड पॉइजनिंग जैसी कंडीशन की, तो ये मेडिसिन बहुत जल्दी रिलीफ देने के लिए भी फेमस है। आज हम इसके टॉप फाइव बेनिफिट्स के बारे में बात करेंगे जो कि अक्सर क्लिनिक में और ओपीडीज में अक्सर देखने को मिलते हैं। तो ये बहुत कॉमन प्रॉब्लम है जिसमें कि Arsenic Album का यूज़ किया जाता है। तो मैं डिटेल से दोस्तों समझाता हूँ ताकि आपको ये समझने में आसानी हो। सबसे पहले और बहुत कॉमन यूज़ होता है Arsenic Album का, वो होता है कफ एंड कोल्ड के लिए। तो ये उन केसेस में यूज़ होती है जब आपको कि ड्राई खांसी आ रही हो, ब्रीथिंग में आपको दिक्कत हो रही हो या आपको बहुत जल्दी जल्दी ठंडी लग जाती हो। Arsenic Album उन पेशेंट के लिए इफेक्टिव होती है जिनको कि रात के समय ज़्यादा खांसी होती है और जब कफ जो है दोस्तों कोल्ड थोड़ा सा सीरियस हो जाता है और पेशेंट को टाइटनेस ऑफ चेस्ट महसूस होता है, अगर पेशेंट को बहुत ज़्यादा ठंडी महसूस हो रही है और वो वीकनेस और फैटिक के बारे में यदि कंप्लेन कर रहा है तो वहाँ पर Arsenic Album की ज़रूरत पड़ती है। कई बार हम देखते हैं कि कफ के साथ साथ बर्निंग सेंसेशन भी पेशेंट को होता है, खास करके उसके गले में, और ये जो मेडिसिन है उस बर्निंग को भी ठीक करती है और ये उन लोगों के लिए भी इफेक्टिव है जिनको कि बार बार कोल्ड हो जाता है, जैसे कि एलर्जिक राइनाइटिस की कंडीशन हो, क्रॉनिक राइनाइटिस की कंडीशन हो, बार बार कफ एंड कोल्ड की समस्या हो, तो उसमें दोस्तों ये बहुत ज़्यादा यूज़ होती है। Arsenic Album का दूसरा बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है वो है फूड पॉइजनिंग के केस में। अगर आपको कभी कोई फूड खाने की वजह से आपको लूज मोशन स्टार्ट हो गए, वोमिटिंग स्टार्ट हो गई, तो Arsenic Album बहुत ज़्यादा असरदार होती है। ये उन केसेस में दी जाती है जहां पर पेशेंट को सीवियर नोजिया, वोमिटिंग, डायरिया और स्टमक में बर्निंग सेंसेशन होता है आफ्टर फूड पॉइजनिंग। अक्सर फूड पॉइजनिंग में दोस्तों देखा जाता है डिहाइड्रेशन पेशेंट को होने लगता है, पेशेंट को बहुत ज़्यादा इससे फिर वीकनेस महसूस होने लगती है, तो इस कंडीशन में Arsenic Album जल्दी रिलीफ प्रोवाइड कराती है, डिहाइड्रेशन के रिस्क को भी कम करती है और डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए एक पावरफुल रेमेडी है। जबकि कोई फूड है दोस्तों ये आपके स्टमक में ही टिक नहीं पाता और जो है कि कॉन्स्टेंटली आपको वोमिटिंग भी बनी रहती है, तो अगर पेशेंट को माउथ में एक कड़वापन और एक खट्टापन जैसा स्वाद आ रहा है और ये कॉन्स्टेंटली बना हुआ है तो ये उसको भी ठीक करती है। Arsenic Album का तीसरा यूज़ ओपीडी में सबसे ज़्यादा जो देखा जाता है वो है एंजाइटी और फियर के केस में। बहुत बार हमारे पास पेशेंट आते हैं जो कि बिना वजह ही बहुत ज़्यादा फियर और एंजाइटी महसूस करते हैं, तो ये उन पेशेंट के लिए हेल्पफुल होती है जो कि अपनी हेल्थ के बारे में बहुत ज़्यादा चिंता किया करते हैं और आजकल ऐसे पेशेंट बहुत ज़्यादा बढ़ भी गए हैं। Arsenic Album के पेशेंट को कॉन्स्टेंटली टेंशन होती है, उसको लगता है कुछ ना कुछ बुरा होने वाला है या उसकी हेल्थ ख़राब होने वाली है, तो इस मेडिसिन का यूज़ उन लोगों के लिए होता है जो कि हर वक्त फ्यूचर को लेके एंग्जियस रहते हैं, कुछ ना कुछ हमेशा नेगेटिविटी उनके दिमाग में चलती रहती है। तो इसके यूज़ से पेशेंट को एक सेंस ऑफ रिलीफ मिलता है, उसकी माइंड की जो स्टेट है वो दोस्तों काम हो जाती है। दोस्तों Arsenic Album का एक और बहुत बड़ा यूज़ होता है वो स्किन कंडीशन के ट्रीटमेंट में। अगर आपको किसी भी तरह का स्किन इरिटेशन, ईचिंग, बर्निंग हो रही है तो ये जो मेडिसिन है फिर काम आती है। खासकर अगर आपको एक्जिमा या सोराइसिस जैसी प्रॉब्लम है जहाँ पर स्किन आपकी रेड हो जाती है, ड्राई हो जाती है और पेशेंट को कॉन्स्टेंटली बर्निंग, ईचिंग सेंसेशन होता है, तो फिर वहाँ पर Arsenic Album से काफ़ी ज़्यादा रिलीफ मिलता है। Arsenic Album का एक बहुत बड़ा यूज़ होता है अस्थमा और ब्रीथिंग प्रॉब्लम के केस में, तो ये उन पेशेंट के लिए हेल्पफुल होती है जिनको कि डिफ़िकल्टी इन ब्रीथिंग होती है, खासकर कि रात को कोल्ड वेदर में दिक्कत होती है। आर्सेनिक पेशेंट को जो होते हैं कि अस्थमेटिक जो पेशेंट होते हैं जो कि वीकनेस और रेस्टलेसनेस महसूस करते हैं, तो उसके लिए यह रेमेडी बहुत असरदार होती है अस्थमेटिक पेशेंट के लिए। अस्थमा के जो एपिसोड्स हैं इसमें पेशेंट को बर्निंग सेंसेशन होता है, खासकर उसके चेस्ट में, और उसको ये आराम करती है। दोस्तों अक्सर पेशेंट को किसी बीमारी जो हम बात कर रहे हैं उसमें पेशेंट बहुत ज़्यादा जो है कि रेस्टलेसनेस हो जाता है, बहुत ज़्यादा उसको फियर महसूस होता है और ठंड का जो एक्सपोजर है इसमें उसकी कंडीशन ठंड से ख़राब हो जाती है। तो इन सब सिचुएशन में Arsenic Album का यूज़ किया जाता है।
तो दोस्तों ये थे Arsenic Album के टॉप फाइव यूजेस जो कि आपको डेली आपके घर में, आपको क्लिनिक में, ओपीडीज़ में देखने को हमें मिलते हैं। Arsenic Album की खासियत ये होती है कि ये मल्टीपल सिस्टम पर कार्य करती है, चाहे फिर वो आपका डाइजेस्टिव सिस्टम हो, रेस्पिरेटरी सिस्टम हो या स्किन की कंडीशन हो। तो ये एक वर्सेटाइल मेडिसिन है और कई बार क्रॉनिक और एक्यूट कंडीशन में काफ़ी बेनिफिशियल ये होती है। अब बात करते हैं दोस्तों Arsenic Album के डोजेस के बारे में। तो अक्सर इसकी जो पोटेंसी जो यूज़ की जाती है वो है थर्टी या टू हंड्रेड पोटेंसी, लेकिन ये आपके होम्योपैथिक डॉक्टर पर भी डिपेंड करता है कि वो आपकी कंडीशन के हिसाब से कौन सा डोज रिकमेंड करता है। दोस्तों अगर आपको Arsenic Album के बारे में और भी कोई क्वेश्चन है या आप स्पेसिफिक कंडीशन के लिए कोई आप गाइडेंस आप लेना चाहते हैं तो नीचे कमेंट्स में ज़रूर लिखें। दोस्तों अगर आप हमसे ऑनलाइन कंसल्टेशन चाहते हैं तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज करके आप हमसे टेलीफोनिक कंसल्टेशन भी प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ इसको शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल नहीं भूलें। मैं आपके लिए और भी ऐसे ही हेल्थ से रिलेटेड टॉपिक्स लेकर आता रहूँगा। तब तक के लिए आप अपना बहुत ख्याल रखिए, हेल्दी रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद।